जय हिंद दोस्तों, आज हम इस वीडियो में कैलेंडर का पार्ट टू करने वाले हैं। इससे पहले हमने पार्ट वन कर लिया है। यदि किसी ने उस पार्ट को नहीं देखा है तो प्लीज़ पहले वो पार्ट देखिए, इसके बाद ये पार्ट आपको बड़े ही आसानी तरीके से आसानी से समझ में आएगा। चलिए करते हैं इसका पहला क्वेश्चन। एक जनवरी उन्नीस सौ तिरानवे को यदि मंगलवार था तो एक जनवरी उन्नीस सौ चौरानवे को कौन सा दिन होगा? जिस किसी ने लास्ट वीडियो देखी होगी उसका आंसर केवल देख के ही दे सकता है, लेकिन बाई चांस यदि आपने नहीं देखी तो थोड़ा सा हम रिवाइज कर लेते हैं। एक जनवरी उन्नीस सौ तिरानवे को दिन बताया है मंगलवार, है ना। एक कॉन्सेप्ट हमें पता था कि वर्ष का पहला और आखिरी दिन कैसा होता है, समान, मतलब मंगलवार ही रहा होगा। ठीक, इकतीस दिसंबर के बाद आएगा एक जनवरी, कौन से का, उन्नीस सौ चौरानवे का, है ना। तो दिन कौन सा हो जाएगा, बुधवार। बताना कौन सा था, एक जनवरी उन्नीस सौ चौरानवे का दिन। लेकिन ये सेम कब रहता है, जब वर्ष साधारण हो। ठीक, उम्मीद करता हूँ आपको ये समझ में आया होगा। यदि साधारण वर्ष है तो साधारण वर्ष को पहचानते कैसे, चार से भाग देकर। चार से यदि भाग नहीं जाएगा तो वो साधारण वर्ष है। ठीक है, जिसमें चार से पूरा पूरा भाग जाएगा, शेषफल नहीं बचेगा, वो लीप वर्ष होगा। और लीप वर्ष में एक दिन ज़्यादा आता है पहले और आखिरी दिन में, क्योंकि उनतीसवें दिन की फरवरी होती है। ठीक, उम्मीद करता हूँ आपको ये चीज़ें याद आ गई होंगी। चलिए देखते हैं नेक्स्ट जो क्वेश्चन है। एक जनवरी उन्नीस सौ अट्ठासी को बुधवार था, एक जनवरी उन्नीस सौ नवासी को कौन सा दिन होगा? चलिए, जैसा कि अभी मैंने जो कॉन्सेप्ट समझाया था लीप वर्ष का, तो लीप वर्ष को पहचानते कैसे वो और देख लेते हैं। जैसे उन्नीस सौ अट्ठासी है, चार से इसमें हम देते हैं भाग, चार चौको सोलह, चार बार कट गया, तीन बचा हो गया अड़तीस, चार नाम छत्तीस, दो बचा अट्ठाईस हो गया, सात चौक सॉरी चार सत्ते अट्ठाईस, है ना। तो पूरी तरीके से कट गया, पूरी तरीके से कट गया। हमें इस नंबर से कोई मतलब नहीं, बस कट भर जाना चाहिए, शेष नहीं बचना चाहिए। शेष नहीं बचेगा तो ये जो उन्नीस सौ अट्ठासी है, उन्नीस सौ अट्ठासी है वो कौन सा वर्ष बन के आया, लीप वर्ष। ये हमें पता चल गया कि उन्नीस सौ अट्ठासी का जो जनवरी है और या फरवरी है, है ना, उन्नीस सौ अट्ठासी का फरवरी जो होगा वो उनतीस दिन का होगा। ठीक, ये बात हमें यहाँ से पता चली। उसके बाद हम देखते हैं तो जैसे ही हमें ये बात पता चलती है कि अट्ठासी एक लीप वर्ष है और तो इसका जो लास्ट दिन होगा वो क्या होगा, एक दिन ज़्यादा आएगा, है ना। दिसंबर में एक दिन ज़्यादा आएगा, इकतीस दिसंबर उन्नीस सौ अट्ठासी, एक दिन बढ़ के आएगा। मतलब क्या आएगा, बुधवार के बाद यहाँ पे गुरुवार आएगा, ठीक। तो इकतीस दिसंबर के बाद एक जनवरी जो उन्नीस सौ नवासी है वहाँ पे क्या होगा, शुक्रवार होगा, ठीक। तो कॉन्सेप्ट जो हमने लास्ट टाइम सीखा था वही है कि साधारण वर्ष में एक वर्ष के अंतर पे एक दिन बढ़ाते हैं, लीप वर्ष में एक वर्ष के अंतर पे दो दिन बढ़ा दो, ठीक। सिंपल सा ये कॉन्सेप्ट याद रहे और थोड़ी सी प्रैक्टिस एक एक बार इनकी हो जाए क्वेश्चन पे, इसलिए ये दोनों क्वेश्चन मैंने डाले थे, ठीक। चलिए देखते हैं नेक्स्ट। इन क्वेश्चन में ज़्यादा कुछ नहीं था, केवल कॉन्सेप्ट था लास्ट टाइम का। चलिए देखते हैं नेक्स्ट। देखिए अभी तक हम कर रहे थे एक जनवरी एक जनवरी सेम डेट पर, है ना, सेम डे ले रहे थे एक एक। अब यदि डे चेंज कर दें या जो डेट है तिथि को बदल दें, पाँच और पंद्रह अलग अलग कर दी तो कैसे करेंगे, वर्ष का अंतर लेंगे सबसे पहले। तो जिस वर्ष में आंसर देना है सबसे पहले उस वर्ष में जाएंगे, ठीक। क्योंकि पंद्रह जनवरी को हम बाद में मैच कर लेंगे, लेकिन पहले उन्नीस सौ पंचानवे से उन्नीस सौ छियानवे तक तो जाएं, तो सेम डेट से चलेंगे, एक वर्ष का अंतर लेंगे। पाँच जनवरी उन्नीस सौ पंचानवे को यदि गुरुवार है तो हमें पता है एक वर्ष का अंतर लेंगे। पहले चेक कर लें साधारण है कि नहीं, सबसे पहले साधारण वर्ष चेक करना है या लीप वर्ष है ये चेक करना है। उन्नीस सौ पंचानवे आखिरी में एक विषम संख्या है, चार से तो ये कैसे ही नहीं कटने वाली, तो कैसा वर्ष होगा ये, साधारण वर्ष होगा। साधारण वर्ष में एक वर्ष का अंतर हम ले रहे हैं, तो सीधा मैं लिख रहा हूँ पाँच जनवरी उन्नीस सौ छियानवे, ठीक है। एक दिन बढ़ा के लिखूंगा मैं, सीधा गुरुवार से लिख रहा हूँ सीधा शुक्रवार, बात आई समझ में, है ना, ऐसे करना है आप डायरेक्ट। अब उन्नीस सौ छियानवे में आ गए और कितने दिन आगे जाना है, पंद्रह जनवरी, पंद्रह जनवरी तक जाना है, ठीक। अच्छा पंद्रह जनवरी तक दिन कितने हैं यहाँ पे बीच में, दस दिन। कितने दिन हैं, दस दिन। इन दस दिन में कितने विषम दिन होंगे जो कि हमें पता आ, मतलब बताएंगे हमें कि कितना दिन यहाँ से बढ़ाना है। क्यों, क्योंकि पंद्रह से पंद्रह पे पाँच से पंद्रह पे जा रहा है, आगे जा रहे हैं तो दिन बढ़ाएंगे ही, प्लस करेंगे। दस दिन में हमें पता है कि सात से जब भाग देंगे तो एक बार कटेगा और तीन बच के आएगा, तो तीन विषम दिन होंगे, है ना, तीन विषम दिन होंगे। तो शुक्रवार से हमें कितना दिन बढ़ाना पड़ेंगे, तीन दिन बढ़ाना पड़ेंगे, ठीक है। शुक्रवार से हमें तीन दिन बढ़ाना पड़ेंगे। तीन दिन बढ़ाओगे तो पहला दिन बढ़ेगा शनिवार, दूसरा रविवार, तीसरा सोमवार। तो दिन कौन सा होगा, सोमवार। इसके लिए क्या होगा, सोमवार, ठीक है। उम्मीद करता हूँ आपको ये समझ में आया होगा। बड़ा ही आसान क्वेश्चन है, बस डेट को आखिरी में मैच करना है, जितने भी दिन आए उनको दिनों को हमें विषम दिन में काउंट करना आने लगा है, किस प्रकार करते हैं, ठीक। तो तीन दिन विषम दिन आए तो तीन दिन हमने यहाँ से बढ़ा दिए, ठीक है। अच्छा तीन दिन बढ़ा लो या चार दिन कम कर लो, बात सेम ही होती है। इस कॉन्सेप्ट को मैं आगे बताऊंगा अभी, ठीक।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, 15 अगस्त 2011 को सोमवार था, तो 17 सितंबर 2011 को कौन सा दिन होगा? देखिए वर्ष तो बदला नहीं है, है ना, तो वर्ष में तो बदलना नहीं है हमें, सीधा मंथ और जो दिन है या तिथि का अंतर दिया गया है, हमें केवल इसको मैच करना है। ठीक, नहीं तो सबसे पहले जिस वर्ष में आंसर देना होता है हम उस वर्ष को मैच करते हैं हमेशा, तो वो तो सेम है। चलिए देख लेते हैं, 15 अगस्त से 17 सितंबर तक दिनों हमें आगे बढ़ाना है। ठीक, दिया जो है वो हमें दिया है 15 अगस्त 2011 को सोमवार था। हम सबसे पहले यही लिख लेते हैं कि 15 अगस्त 2011 को जो दिन है वो सोमवार है। ठीक है, इसके बाद बात आती है कि हमें जाना है 17 सितंबर पे। ठीक, किसमें? 2011 में, और इसका दिन बताना है। ठीक, ये था क्वेश्चन। 15 अगस्त के बाद यदि हम देखें तो अगस्त में दिन होते हैं टोटल 31, जुलाई में भी 31 होते हैं, ये कॉन्सेप्ट ध्यान रखना, कई लोग भूल जाते हैं ना, जुलाई अगस्त दोनों इकतीस इकतीस दिन के होते हैं। ठीक, अगस्त में 31 दिन होते हैं, जहाँ पे 15 दिन तो क्वेश्चन ऑलरेडी चल चुका है, हमें कितने दिन आगे चलना है, 15 के डेट तक आ चुके हैं, 31 हैं, तो 16 दिन हमें अगस्त के चलने होंगे आगे, है ना। क्यों? क्योंकि 15 के बाद यदि 31 करना है, 16 दिन अगस्त के हो गए। सितंबर के कहाँ तक जाना है? 17वें दिन तक जाना है, तो 17 दिन सितंबर सितंबर के होंगे। ठीक, 16 और 17 टोटल दिन कितने आए जो हमें यहाँ से यहाँ तक आगे बढ़ना है, कितने आए? सात छः तेरह और एक तीन तैंतीस, तैंतीस दिन टोटल आए। ठीक, जिनको हम विषम दिन भी कह सकते हैं। विषम दिन को कैसे सॉल्व करते हैं? 7 से देकर भाग। ठीक, 7 से हमने इनको भाग दिया, 7 चुको अट्ठाईस, चार बार कट गया, बचा 5, 7 चुको अट्ठाईस बच गया है 5, तो ये जो 5 बचा है यही है विषम दिन, जो कि इफेक्ट करेंगे सोमवार के दिन से, है ना। इस सोमवार से हमें यहाँ पे दिन बढ़ाना है तो 5 दिन बढ़ाएंगे। ठीक, क्यों? क्योंकि अगस्त से सितंबर में आ रहे हैं, सितंबर से अगस्त में जा रहे होते तो यही 5 दिन कम कर देते हैं। ठीक, चलिए देखते हैं कैसे सोमवार से 5 दिन बढ़ाएं। सोमवार से हम 5 दिन बढ़ाएंगे, पहला दिन बढ़ेगा मंगलवार, दूसरा दिन बढ़ेगा बुधवार, तीसरा दिन बढ़ेगा गुरुवार, चौथा दिन बढ़ेगा शुक्रवार और पांचवा दिन बढ़ेगा कौन सा? शनिवार। ठीक, तो इसका जो करेक्ट आंसर होगा वो क्या होना चाहिए? शनिवार होगा, है ना। उम्मीद करता हूँ आपको ये समझ में आया होगा। चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन।
दस नवंबर दो हज़ार एक को मंगलवार था, तो बताइए ग्यारह नवंबर सोलह सौ एक, देखिए दो हज़ार एक से सोलह सौ एक को कौन सा दिन है ये पूछा गया है। रिवर्स यहाँ पे चलना है, दो हज़ार एक से सोलह सौ एक पर आना है सबसे पहले तो, फिर नवंबर के दस और ग्यारह को हम मैच करेंगे। ठीक, सबसे पहले तो हम देखें कि हमें पता है, अभी पिछली वीडियो में हमने सॉल्व किया था कि चार सौ वर्षों में कितने विषम दिन होते हैं। चार सौ वर्षों में विषम दिन कितने होंगे, ये हमने लास्ट वीडियो में सीखा था और मैं एक बार बता दूं, जीरो होता है, कोई भी दिन बदलाव नहीं होता है। ठीक, और ये बात यदि हमें पता है तो ये क्वेश्चन बहुत आसान है। कैसे, देखिए दस नवंबर दो हज़ार एक को यदि मंगलवार है तो देखिए आप दस नवंबर सोलह सौ एक को भी मंगलवार होगा, क्योंकि जीरो तो जीरो होता है, चाहे रिवर्स में दो हज़ार एक से सोलह सौ एक पर आओ या सोलह सौ एक से दो हज़ार एक पर आओ, दिन तो सेम रहने वाला है, क्योंकि विषम दिन तो बदलने वाला नहीं है ना, दिन सेम रहेगा। यदि हमें दस नवंबर सोलह सौ एक का दिन मिल गया तो ग्यारह नवंबर का दिन बता सकते हैं। ग्यारह नवंबर सोलह सौ एक का जो दिन होगा वो कौन सा होगा, एक दिन ज़्यादा, बुधवार होगा, है ना। तो इसका जो आंसर होगा वो बुधवार होना चाहिए। मेन कॉन्सेप्ट था ये वाला जो हमने लास्ट वीडियो में सीखा था, है ना। याद दिलाने के लिए बता दूं, सौ में जीरो होते हैं, तीन सौ वर्ष में एक विषम दिन होता है, दो सौ वर्ष में तीन विषम दिन होते हैं और सौ वर्ष में पाँच विषम दिन होते हैं। ठीक, और चार सौ का जीरो, ये याद रखना आप, है ना, आगे ये कॉन्सेप्ट काम आने वाला है। ठीक, चलिए देखते हैं नेक्स्ट कॉन्सेप्ट जो कि कैलेंडर का बहुत ही इम्पोर्टेंट कॉन्सेप्ट है। ठीक है, सबसे ज़्यादा प्रश्न यदि कैलेंडर से पूछा जाता है तो उसी कॉन्सेप्ट पर पूछा जाता है। देखिए कॉन्सेप्ट क्या है अगला मैं अभी बता देता हूँ कि अभी तक जो क्वेश्चन थे उनमें हमें दिन बता दिया जाता था, है ना, ये दिन एक्चुअल कैलेंडर के हिसाब से हो ना हो, लेकिन क्वेश्चन के हिसाब से यही दिन हम मान के आंसर बताते हैं। ठीक, लेकिन अब केवल तिथि दी जाएगी, है ना, उसके अलावा दिन नहीं दिया जाएगा और दिन हमें निकालना है और दिन भी हमें वो बताना है जो एक्चुअल कैलेंडर में होगा। ठीक है, बिल्कुल एक्यूरेट बताना होगा, तो वो हम कैसे करेंगे। ठीक, चलिए देखते हैं उस कॉन्सेप्ट को कैसे करना है इस प्रकार के क्वेश्चन को।
क्या है, जब प्रश्न में दिन ना दिया हो। इस प्रकार के प्रश्नों में हम क्या मान के चलते हैं, एक जनवरी सन एक को जो सब कैलेंडर के हिसाब से सबसे पहला दिन था वो कौन सा दिन था? सोमवार। कैलेंडर के हिसाब से पहला दिन कौन सा है? सोमवार, ठीक है, का दिन होता है, ये हम मान के चलते हैं। तो यहीं से हम कॉन्सेप्ट बनाते हैं, जिस तिथि का दिन पूछा जाता है, है ना, जैसे क्वेश्चन कोई भी डेट हमें दे रहा है, ठीक, तो उस तिथि का या उस तिथि तक हम विषम दिनों की संख्या ज्ञात कर लेते हैं। बस एक ही काम है कि उस तिथि तक हम विषम दिनों की संख्या ज्ञात करेंगे। और कहाँ से ज्ञात करेंगे? ये जो सन एक है, एक जनवरी है ना, इसको हमने सोमवार माना है, तो यहीं से हम कॉन्सेप्ट को चलाते रहेंगे, ठीक है। इसके बाद सात से भाग करके शेषफल के अनुसार निम्न तालिका देखकर उत्तर देते हैं। शेषफल के अनुसार, शेषफल मतलब जो विषम दिन आता है, इस तालिका के अनुसार हम आंसर लगाएंगे। कैसे? देखिए क्या है इस तालिका, तालिका में क्या है कि यदि जीरो आ रहा है, है ना, सात से पूरा पूरा कट जा रहा है तो सप्ताह कंप्लीट हो रहा है, क्योंकि पहला दिन सोमवार है तो आखिरी दिन कौन सा होगा? रविवार। और रविवार यदि आखिरी दिन है तो शेषफल, शेषफल सात से भाग देने के बाद कितना बचना चाहिए? कुछ नहीं बचना चाहिए, इसलिए जीरो हम रविवार को दे रहे हैं, ठीक। और एक शेषफल बच रहा है तो सोमवार आंसर देंगे, दो शेषफल आ रहा है तो मंगलवार आंसर देंगे, तीन शेषफल आ रहा है या तीन विषम दिन बन के आ रहे हैं तो बुधवार आंसर देंगे, चार विषम दिन आ रहे हैं तो गुरुवार आंसर देंगे, पाँच आ रहे हैं तो शुक्रवार आंसर देंगे और छः आ रहे हैं तो शनिवार को आंसर लगाएंगे, ठीक। ये कॉन्सेप्ट आप याद रखना। जीरो रविवार को क्यों दिया है? क्योंकि सात से यदि पूरा पूरा कट जा रहा है और जैसे मैंने बताया कि पहला दिन हम सोमवार मान रहे हैं, तो पहला दिन यदि सोमवार मान रहे हैं तो सप्ताह का आखिरी दिन कौन सा मानेंगे? रविवार। रविवार आखिरी दिन होगा एक चक्र कंप्लीट करने के बाद। और यदि रविवार को आंसर लगाना है तो सात से पूरा पूरा कट जाना चाहिए क्योंकि सप्ताह हो गया कंप्लीट, इसलिए रविवार को हमने जीरो दिया है कोड, ठीक। यदि एक बच रहा है विषम दिन या शेषफल तो सोमवार, दो बच रहे हैं विषम दिन या शेषफल तो मंगलवार। इसी प्रकार से हम शेषफल कह लो इनको या विषम दिन कह लो, ठीक। जो भी हमारे पास विषम दिन आएगा इस तालिका के अनुसार हम आंसर को लगा दिया करेंगे, ठीक है। चलिए देखते हैं उस क्वेश्चन को जो कि इस टॉपिक का बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। क्वेश्चन है 26 जनवरी उन्नीस सौ नवासी को सप्ताह का दिन क्या था? मंगलवार, गुरुवार, रविवार, सोमवार, चार ऑप्शन दिए हुए हैं, ठीक। चलिए देखते हैं कि हमें उन्नीस सौ नवासी, उन्नीसवीं शताब्दी और नवासीवा वर्ष, ठीक है, यहाँ पर जाना है। तो हमें पता है कि 400 वर्ष यदि लेते जाएंगे तो कोई भी विषम दिन नहीं मिलेगा। क्यों? क्योंकि यहाँ से कोई इफेक्ट नहीं पड़ेगा। 400, 800, 1200, 1600 इसी प्रकार चलते रहेंगे, मतलब 1600 वर्षों तक तो कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा। इसलिए सबसे पहले मैंने क्या लिया है, 1600 वर्ष।
ठीक, वर्षों तक विषम दिनों की संख्या ले ली। ठीक, सबसे पहले विषम दिन निकाल लें और फिर हम देखते हैं सोलह सौ वर्ष आ गए, सोलह सौ के बाद उन्नीस सौ तक जाने के लिए तीन सौ वर्ष लेंगे, सोलह सौ और तीन सौ कितने हो गए, उन्नीस सौ वर्ष हो गए। चलो इनके विषम दिन हमने लिख देंगे क्योंकि सोलह सौ के जीरो होते हैं और तीन सौ के अभी हमने देखा था कितने होते हैं, एक, है ना, तीन सौ का एक विषम दिन होता है। तो हम उन्नीस सौ तक तो आ गए। उसके अलावा हमें नवासी में आंसर देना है छब्बीस जनवरी की, तो हम देख रहे हैं अट्ठासी चल जाते हैं, है ना, तो अट्ठासी वर्ष चलना है, अट्ठासी वर्षों में विषम दिन हम निकालेंगे। ठीक है, उसके बाद हम क्या करेंगे कि दिन कहाँ तक जाना है, अट्ठासी वर्षों के बाद हम कहाँ पे आ गए, उन्नीस सौ अट्ठासी तक आ गए। उन्नीस सौ अट्ठासी के बाद छब्बीस जनवरी नवासी के दिन लेना है ना, मतलब छब्बीस दिन नवासी, उन्नीस सौ नवासी वर्ष का लेना है, है ना। यहाँ पे मैं ब्रैकेट में लिख देता हूँ इस वर्ष के लिए ये छब्बीस दिन, तो टोटल दिन हो गए स्टार्टिंग से ही एक जनवरी सन एक से हमने सोलह सौ वर्षों तक तो देखा कि चार सौ चार सौ वर्षों के अंतर हम लेते गए तो कोई विषम दिन नहीं आता, इसलिए सोलह सौ पर रुके। तीन सौ वर्षों में एक विषम दिन होता है, ये हमें पता था, हमने पहले ही लिख दिया। विषम दिन हम लिखते जा रहे हैं। ठीक, अब हमें पता है कि ये जो अट्ठासी वर्ष हैं, इन अट्ठासी वर्षों में कितने लीप वर्ष हैं, कितने साधारण वर्ष हैं, वो हम चार से भाग दे के चेक करेंगे। चार से काटा, चार दूनी आठ, चार दूनी आठ, बाईस आए लीप वर्ष। और जब बाईस हैं लीप वर्ष तो साधारण वर्ष कितने होंगे, छियासठ। और साधारण वर्ष में होता है एक विषम दिन, जो कि हमने पहले कॉन्सेप्ट सीख रखा है, और लीप वर्ष में होते हैं दो विषम दिन, तो टोटल विषम दिन चवालीस आए, ये छियासठ आए। ठीक है, है ना, प्लस लगा दिया हमने दोनों के बीच, विषम दिन काउंट करते जा रहे हैं टोटल। उसके बाद छब्बीस ये दिन विषम चल ही रहे हैं, है ना, तो टोटल विषम दिन हमारे पास ये आए होंगे। उसके बाद हम देखते हैं तो इनको जोड़ेंगे एक और ये है चवालीस, बाईस दूनी, ये छियासठ एक अब छियासठ और ये रहा छब्बीस, इन सभी को जोड़ते हैं। देखिए चालीस और साठ को जोड़ते हो गए छः, सॉरी चालीस और साठ जोड़ रहे हैं सौ, छः चार दस, एक सौ दस, एक सौ दस में छब्बीस जोड़े एक सौ छत्तीस और एक जोड़ा एक सौ सैंतीस। टोटल जो विषम दिन है वो कितने आए, वन थर्टी सेवन विषम दिन हमें इसमें मिले। ठीक है, है ना, सिंपल सा कॉन्सेप्ट है। और जैसे विषम दिन मिल जाते हैं हमें आंसर लगाने के लिए सात से करना है भाग, सात से देंगे भाग इसमें तो सात एकम सात बचा छः, सड़सठ हो गए। ठीक है, तो सात नौ तिरसठ, तिरसठ सड़सठ से जो बच रहे हैं हमारे पास कितना बच रहा है, चार, तिरसठ से सड़सठ चार बच रहा है, ठीक। तो चार आया विषम दिन, चार आया विषम दिन। अच्छा दिन होता तो हम चार दिन बढ़ा देते, लेकिन दिन ही नहीं दिया है, तो हमें पता है चार नंबर पे किसका दिन आता है। अभी हमने तालिका देखी थी उस पर चार क्या आएगा, एक पे सोमवार आएगा, दो पे मंगल आएगा, तीन पे बुध आएगा, तो चार पे क्या आएगा, गुरुवार, है ना। चार जो कोड है वो किसका है, चार जो कोड है वो किसका है, गुरुवार का है, है ना, जो हमने लगा रखा था। तो गुरुवार को हमें करना है आंसर, ऑप्शन नंबर बी होगा करेक्ट, ठीक है। मैं उम्मीद करता हूँ आपको ये समझ में आया होगा। ये कैलेंडर के अकॉर्डिंग ही दिन है, आप यदि चाहें तो नेट पे सर्च कर सकते हैं छब्बीस जनवरी उन्नीस सौ नवासी को दिन कौन सा था, तो गुरुवार ही आएगा। ये बिल्कुल एक्यूरेट दिन है, इसमें कोई भी त्रुटि नहीं है, ठीक है। तो 1600, 400 और 400 का मल्टीपल करते हैं, इसके बाद उस शताब्दी तक पहुंचते हैं, फिर वर्ष को मैच करते हैं, फिर दिन को मैच करते हैं, और ऐसे ही टोटल विषम दिन हम निकाल लेते हैं। क्यों? क्योंकि हमने इन वर्षों में लीप वर्ष निकाले, लीप वर्ष के अकॉर्डिंग डबल दिन कर दिए, क्यों? क्योंकि लीप वर्ष में दो विषम दिन होता है, साधारण वर्ष में एक विषम दिन होता है, और ये टोटल 26 दिन इसके थे, ठीक। इन सभी को हमने जोड़ा, टोटल विषम दिन हमें ये मिल गए। सात के सप्ताह जितने कंप्लीट होना था वो हो चुके, उन्नीस सप्ताह कंप्लीट हो चुके थे, चार विषम दिन आए थे, चार कोड हमारा गुरुवार का था, इसलिए गुरुवार हमने आंसर लगाया था, ठीक है। उम्मीद करता हूँ आपको ये समझ में आया होगा। चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। यदि 1980 में गणतंत्र दिवस शनिवार को था, ठीक, तो उस वर्ष स्वतंत्रता दिवस किस दिन था? उसी वर्ष में पूछा जा रहा है, सोमवार को था या मंगल को, गुरुवार को था या शुक्रवार को, ठीक है, ये हमको बताना है। अच्छा, गणतंत्र दिवस मतलब क्या? 26 जनवरी, है ना। यदि ये नहीं पता तो ये क्वेश्चन ही सॉल्व नहीं कर पाएंगे। कौन सा वर्ष? 1980। चलिए, दिन कौन सा बताया इस बार? शनिवार, है ना। इससे पहले जो क्वेश्चन किया था उसमें दिन नहीं बताया जाता, है ना, दिन नहीं बताया जाता, तो हमने जो जैसे सॉल्व किया था बस वैसे ही अप्रोच रखना है हमेशा, एक्यूरेट दिन आएगा। और यहाँ पे बताया गया है शनिवार है दिन। हमको बताना है स्वतंत्रता दिवस। स्वतंत्रता दिवस मतलब क्या? 15 अगस्त, ठीक है, उस वो ही वर्ष था, मतलब 1980 का दिन कौन सा था वो हमें बताना है। क्लियर। चलिए हम देखते हैं जनवरी से अगस्त तक हमारे लिए चलना है। जनवरी 26 तक हम आ गए, जनवरी में होते हैं 31 दिन, 31 दिन जनवरी में होते हैं, 26 हो चुके हैं, तो जनवरी के दिन कितने हैं? 5। फरवरी के दिन 1980 साधारण वर्ष 28 के हिसाब से कितने विषम दिन? सात चौको अट्ठाईस, जीरो विषम दिन।
मार्च, मार्च में देखते हैं, मार्च में होते हैं इकतीस दिन, है ना, मार्च में इकतीस दिन होते हैं, तो सात चुक्को अट्ठाईस, बच्चे केवल तीन विषम दिन, जो कि हम निकाल चुके हैं, इकतीस दिन वाले महीने में तीन होते हैं विषम दिन। चलिए उसके बाद अप्रैल में होते हैं तीस, तीस के हिसाब सात चौको अट्ठाईस, बचे दो। मई, है ना, मई में कितना होगा इकतीस, इकतीस के हिसाब से तीन आएंगे। जून में दो आएंगे तीस के हिसाब से। जुलाई में इकतीस के हिसाब से तीन आएंगे। जुलाई के बाद अगस्त, अगस्त के हैं कितने दिन, अगस्त के हैं पंद्रह दिन, पंद्रह सात से हमने काटा क्योंकि सीधा विषम दिन निकालते हैं, सात से हमने काटा कितना, सात दूनी चौदह, एक बचा तो अगस्त का एक दिन, तो हो गया ना टोटल जनवरी से लेके अगस्त के पंद्रह अगस्त तक के दिन, है ना। अब हम देख लेते हैं कि टोटल दिन कितने आ रहे हैं इनको जोड़ने के बाद। सॉरी यहाँ पे एक मिस्टेक है, उन्नीस सौ अस्सी लीप वर्ष है, लीप वर्ष में फरवरी होगी उनतीस दिन की, उनतीस दिन की होगी, तो ये एक दिन बढ़ के आएगा, सात चौको अट्ठाईस, एक बच जाएगा ना, पाँच और एक छः, छः तीन नौ, दो ग्यारह, ग्यारह तीन चौदह, दो सोलह, सोलह और तीन उन्नीस, एक बीस, है ना, कितने बीस आ रहे हैं, तो बीस दिन हमने टोटल लिख दिए, बीस विषम दिन मिले, है ना। इसमें भी हम फिर से सात से भाग कर दें तो सात दूनी चौदह बचे छः बटे सात, तो छः विषम दिन टोटल आए, है ना, छः विषम दिन आए। तो हमें शनिवार से कितने दिन बढ़ाने हैं, शनिवार से हमें बढ़ाने हैं छः दिन, ठीक है। तो छः दिन हम बढ़ा देते हैं शनिवार से, शनिवार से छः दिन बढ़ाएंगे तो शुक्रवार आएगा, क्या आएगा, शुक्रवार, ठीक, जो कि राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी, है ना। एक कॉन्सेप्ट है जो मैं बताता हूँ आपको कि छः दिन बढ़ाना तो डायरेक्ट शुक्रवार हम कैसे लिख सकते हैं। हमेशा हम सेवन के पेयर में काम करेंगे, देखिए कैसे, वो मैं समझाता हूँ। जैसे अभी दिन था शनिवार, है ना, और दिन बढ़ाने थे छः, ठीक, छः का पेयर कितने से बन रहा है, सात यदि कंप्लीट करना है तो एक से, छः और एक सात, यदि ये दिन बढ़ाने हैं तो एक कर दो कम, ठीक है, एक यदि हम कम कर देंगे शनिवार से तो दिन डायरेक्ट मिलेगा हमें शुक्रवार। बात आई समझ कि हमेशा हमें सेवन के पेयर में अल्टरनेट करना है, यदि दिन बढ़ाना है तो कम कर देना सेवन के पेयर बनाकर, ठीक। जैसे मान लो कि हमारे पास दिन है रविवार और हमें रविवार से बढ़ाना है पाँच दिन, पाँच दिन बढ़ाना है तो पेयर सेवन से कितना बनेगा, टू का, पाँच तो सात, ठीक, तो बढ़ाने हैं तो दो कर दो कम, आंसर मिलेगा डायरेक्ट। रविवार से दो दिन कम, दो दिन कम शुक्रवार, ठीक, अच्छा पाँच दिन बढ़ा के भी देख लो, रविवार से पहला दिन बढ़ेगा सोमवार, दूसरा मंगल, तीसरा बुध, चौथा गुरु और पांचवा शुक्र। आया समझ? ठीक, तो हमें पेयर सेवन का बनाए रखना है। चलिए एक आध एग्जाम्पल और देख लेते हैं। जैसे कि मान लीजिए हमारे पास दिन है सोमवार, सोमवार से दिन बढ़ाने हैं चार, तो कम करेंगे तीन, चार तीन सात, है ना, कम करो तीन दिन, तीन दिन यदि हम कम करेंगे, पहला दिन कम होगा रविवार, दूसरा दिन कम होगा शनिवार, तीसरा दिन कम होगा शुक्रवार, तो दिन कौन सा आएगा? शुक्रवार, है ना। उम्मीद करता हूँ आपको ये समझ में आया होगा। सेवन के पेयर में कम ज़्यादा हम कर सकते हैं, अल्टरनेट करना है। बाई चांस मान लीजिए यहाँ पे देखिए, अब एक कॉन्सेप्ट और देख लेते हैं, बुधवार है कोई सा दिन, है ना, और यहाँ से हमें पाँच दिन कम करने, पाँच दिन क्या करने, कम, पाँच के साथ दो का पेयर बनता है तो दो दिन बढ़ा दो। बुधवार से यदि दो दिन बढ़ाएंगे तो आएगा क्या, शुक्रवार, आएगा क्या, शुक्रवार, है ना। पाँच दिन कम करके देखो, पहला दिन कम करते मंगलवार, दूसरा दिन कम करते सोमवार, तीसरा दिन कम करते रविवार, चौथा दिन कम करते शनिवार, पांचवें दिन कम करते शुक्रवार, है ना। बात आई समझ में? ठीक, सेवन के पेयर में अल्टरनेट करना है, बढ़ाना है दिन तो कम करना है, कम करना है दिन तो बढ़ा देना है। सेवन का पेयर बनना चाहिए, पाँच दो सात, चार का तीन से पेयर बनता है, छः का एक से बनेगा। ठीक है, चलिए उम्मीद करता हूँ आपको ये समझ में आया होगा। देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। यदि महीने का चौथा शनिवार है, ये कौन सा, फोर्थ सैटरडे, बाईसवां दिन है, है ना। चलिए हम लिखते हैं कि जो बाईस तारीख है वो शनिवार है। ठीक है, बाईस तारीख जो है वो शनिवार है। ठीक, तो तेरहवां दिन कौन सा होगा उस महीने का, हमें ये बताना है। बाईस को यदि शनिवार है तो बाईस माइनस सात को भी शनिवार होगा, क्यों? क्योंकि सात दिन में वही सेम दिन मिल जाता है, है ना। मतलब बाईस से सात गए तो बचे कितना, पंद्रह, पंद्रह को भी क्या होगा, शनिवार होगा, है ना। और पंद्रह के बाद हमें तेरह का दिन बताना है तो चौदह को क्या होगा, एक दिन कम करो, शनिवार से होगा शुक्रवार। ठीक है, इसके अलावा देखिए तेरह को क्या होगा, फिर तेरह को होगा गुरुवार, है ना। तो तेरह को क्या आया, गुरुवार, सॉरी पेज रहा, तेरह को क्या आया, गुरुवार। तो option number C correct answer होना चाहिए। ठीक, देखिए इसको हम डायरेक्ट ऐसे भी कर सकते थे कि पंद्रह के दिन निकालने के बाद सीधा दो दिन कम करके भी हम बता सकते थे तेरह को। ठीक, उम्मीद करता हूँ आपको ये क्वेश्चन समझ में आया होगा। चलिए देखते हैं एक लास्ट कॉन्सेप्ट। नेक्स्ट जो कॉन्सेप्ट है वो है सेम calendar वाला, कि मान लीजिए ऐसा कोई क्वेश्चन होता है ना कि वर्ष दो हज़ार तीन जैसा सेम calendar या वैसा का वैसा calendar फिर कब बनेगा, इस प्रकार का कॉन्सेप्ट। ठीक है, तो हमें क्या करना है, जो भी वर्ष दिया रहे वर्ष में हमें देना है चार से भाग।
चार से भाग किसमें, वर्ष में, ठीक। और फिर क्या करना है, चार से भाग वर्ष में देने पर जो शेष बचे उसके अकॉर्डिंग देखना है। यदि शेष हमारे पास कुछ भी नहीं बच रहा है, शेष यदि जीरो है तो उसमें हम जोड़ेंगे 28 वर्ष, ठीक है। शेष यदि हमारे पास एक आता है, शेष यदि एक आता है तो उस वर्ष में हम जोड़ेंगे छः वर्ष, ठीक है। शेष यदि हमारे पास दो आता है या तीन आता है, शेष दो आ जाए या तीन आ जाए तो हम उसमें जोड़ेंगे ग्यारह वर्ष, ठीक है, है ना। ये है पूरा कॉन्सेप्ट सेम calendar का। बस आप बस इसको याद रखना और डायरेक्ट बिल्कुल देखकर ही आंसर आप सेम calendar वाले क्वेश्चन को लगा सकते हो, ठीक। जैसे कि एक क्वेश्चन हम देखते हैं यहाँ पे, वर्ष 2007 जैसा calendar फिर कब बनेगा, ठीक। वर्ष 2007 जैसा calendar फिर कब बनेगा। हमने 2007 में चार से दिया भाग, चार से भाग दिया, ठीक। लिखते हैं चार पंजे बीस, जीरो में तो भाग नहीं जाएगा, जीरो लिख दिया, फिर सात लिया, चार एकम चार, बचा कितना, तीन, तीन क्या बचा, शेष, है ना। तीन जब शेष बचता है तो कितना जोड़ते हैं उस वर्ष में, ग्यारह। मतलब जो 2007 था उसमें हम ग्यारह जोड़ देंगे। ग्यारह जोड़ोगे 2007 में तो कितना आएगा, 2018। तो 2007 जैसा सेम जो वर्ष होगा वो, या जो calendar होगा 2007 जैसा, वो कब होगा, 2018 में। कब होगा, 2018 में, ठीक। एक बात बस ध्यान रखना, वैसे तो गलत नहीं होगा, मैं बता दूं यदि ये कॉन्सेप्ट सही फॉलो करते हो, लीप वर्ष का आंसर लीप वर्ष ही हो सकता है। क्यों? क्योंकि calendar तभी सेम होगा। यदि लीप वर्ष का आंसर लीप वर्ष नहीं लगाओगे तो calendar सेम हो ही नहीं पाएगा। इसलिए जब भी हम डिवाइड दे के चेक करेंगे किसी भी वर्ष में, मान लीजिए दो हज़ार आठ देख लेते हैं, है ना। इसमें चार से भाग देंगे पूरा पूरा कट जाएगा, जीरो शेष आएगा। जीरो शेष आएगा तो 2008 में हम 28 जोड़ेंगे। 2008 में 28 जब जोड़ोगे आप तो 2036 आपका आंसर होगा, ठीक। 2036 एक लीप वर्ष है, है ना। ऐसे बिल्कुल डायरेक्ट हम क्वेश्चनों को सॉल्व करने लगेंगे यदि ये कॉन्सेप्ट समझ में आ जाता है तो। कॉन्सेप्ट कुछ नहीं, बस याद रखना है, भाग देना है चार से। चार से भाग देने के बाद आपको देखना है शेष कितना बच रहा है, शेष जितना बच रहा है उस हिसाब से उस वर्ष में प्लस कर देना है। सिंपल सा कॉन्सेप्ट है बस, ठीक है। उम्मीद करता हूँ आपको ये जो कैलेंडर दो पार्ट में मैंने पढ़ाया है आपको समझ में आया होगा। अलावा reasoning सेक्शन जहाँ पर भी कैलेंडर के लिए इंपॉर्टेंस है वहाँ पर बिल्कुल इससे बाहर कुछ नहीं होने वाला, क्योंकि फुल बेसिक से मैंने इसमें आपको सब कुछ बताया है, ठीक है। चलिए उम्मीद करता हूँ आपको समझ में आया होगा। इस विषय के आपको Handwritten नोट्स चाहिए तो व्हाट्सएप नंबर पर मैसेज करें, ठीक। यदि वीडियो अच्छी लगी है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक ज़रूर कर दें, अपने फ्रेंड्स में शेयर भी कर दें, जिससे कि इस वीडियो का लाभ अपने फ्रेंड्स को भी हो सके। और चैनल को सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकन जरूर प्रेस कर लें, जिससे आपको आने वाले वीडियोस का नोटिफिकेशन मिलता रहे। तब तक के लिए आए, मिलते हैं नेक्स्ट टॉपिक में, ठीक है।